स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा छः से सात में प्रवाह कार्यपुस्तिका गणित में कार्यपत्रक नंबर दस, जो कि पेज नंबर चौरासी पर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है कौन कौन सी आकृतियों के भिन्न दी गई आकृतियों के भिन्न के बराबर है? सही का निशान लगाइए। तो देखिए, ये कितना हो रहा है? दो छायांकित हैं तो दो कुल दो बटे चार। अगर इसको और सॉल्व करते हैं कितना हो जाएगा? एक बट्टे दो। तो हमें एक बट्टे दो वाली चीज़ें छांटनी है। तो देखिए पहला पहला एक बट्टे तीन है तो नहीं होगा। अगला देखिए, इस पर टिक लगेगा क्योंकि इसमें चार छायांकित हैं और चार खाली हैं तो मतलब चार बट्टे आठ। आप इसको दो से काटेंगे या चार से काटेंगे कितना हो जाएगा? एक बट्टे दो। एक बट्टे दो के बराबर है तो इस पर टिक कर देंगे। अगला तो एक बट्टे दो ही है, इस पर भी टिक कर देंगे। अगला देखिए, नीचे दी गई आकृतियों के भिन्नों को उनके बढ़ते हुए क्रम के अनुसार एक से एक सबसे कम और छः सबसे ज़्यादा के क्रम में हमें लगाना है। हमने ऊपर भिन्न भी बता दिए हैं, ये पाँच बट्टे नौ, ये एक है, ये तीन बट्टे चार, एक बट्टे चार, एक बट्टे दो और एक बट्टे तीन। तो सबसे बड़ा कौन है? एक। तो यहाँ पे हम सबसे बड़ा छः नंबर लगा देंगे। फिर इससे छोटा है पाँच, फिर इससे छोटा है चार, फिर इससे छोटा है तीन, फिर दो, फिर और एक। सबसे छोटा कौन सा? एक बट्टे चार। तो इसलिए एक लगा दिया है हमने। अगला देखिए, सबसे छोटे भिन्न पर गोला लगाना है। इनमें से सबसे छोटा है दो दो बट्टे सात, इनमें एक बट्टे बारह। चौथा देखिए, सबसे बड़े भिन्न पर गोला लगाना है, सबसे बड़ा है आठ बट्टे नौ, इधर है पाँच बट्टे सात। अगला पांचवा प्रश्न है, छः बट्टे नौ से दो छोटे भिन्न लिखें तो हो जाएगा पाँच बट्टे नौ और चार बट्टे नौ। अगला देखिए छठा, समतुल्य भिन्न, दो से गुना कर देंगे हो जाएगा छः बट्टे सोलह। ख में दो से गुना कर देंगे हो जाएगा आठ बट्टे चौबीस। सातवां प्रश्न है, खाली बॉक्सों में छोटे बड़े और बराबर के चिन्ह लगाने हैं। इन दोनों में से बड़ा कौन है? एक बट्टे दो बड़ा है तो इसमें इधर का मुंह, जिस तरफ मुंह खुला होता है वो बड़ा होता है, तो ये बड़ा है तो इधर हम खुला वाला मुंह रखेंगे इसका निशान का। ये है दो बट्टे चार, ये है एक बट्टे तीन, तो बड़ा कौन है? दो बट्टे चार, इस तरफ मुंह कर देंगे। इसी प्रकार इनमें भी दो बट्टे चार बड़ा है तो इस तरफ मुंह हो जाएगा। तो बच्चों ये था हमारा कार्यपत्रक नंबर दस कक्षा छः से सात के लिए चौरासी पेज नंबर पर। जुड़े रहिए चैनल से, धन्यवाद।